हेलो दोस्तों, welcome to Sleepy Classes. अगर हम आपके मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री की बात करें तो गवर्नर जनरल्स का एक टॉपिक है जो कि काफ़ी बार मैच ऑफ द फॉलोइंग की तरह पूछ लिया जाता है कि किस गवर्नर जनरल के टेन्योर के अंदर क्या-क्या चीज़ें हुई थी, या फिर कल को आप इस नॉलेज को यूज़ करके वहाँ पर ऑप्शंस को एलिमिनेट करके काफ़ी क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाएंगे। तो अब से हम ये सीरीज शुरू कर रहे हैं जहाँ पर हम हर एक गवर्नर जनरल जो भी इंपॉर्टेंट है उनको कवर करते चलेंगे और उनके टेन्योर के अंदर जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हुई हैं उसको हम साथ साथ में डिस्कस कर लेंगे ताकि आपके साथ में रिवीजन भी हो जाए। तो जो सबसे पहला गवर्नर जनरल था वो है वॉरेन हेस्टिंग्स। I hope ये चीज़ आपको याद में होगी, उसके बारे में डिस्कस करते हैं, जिसका टेन्योर था 1772 से लेके 1785 तक। पहले ये गवर्नर ऑफ बंगाल बनेगा, फिर जब रेगुलेटिंग एक्ट आएगा 1773 का, जहाँ पर गवर्नर जनरल को बना दिया जाएगा, उसकी एक पोस्ट बना दी जाएगी, उसके बाद वही सेम चीज़ इसको दे दी जाएगी वॉरेन हेस्टिंग्स को। जो बॉम्बे और मद्रास के जो गवर्नर्स हैं इसके सबॉर्डिनेट हो जाएंगे। इसके टेन्योर के अंदर जो भी चीज़ें 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट में दी गई थी, जिस जैसे कि सुप्रीम कोर्ट हमने बनाना है कलकत्ता में, वो बनेगा। उसके अलावा ये मदरसा इस्टेब्लिश करेगा, एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल बनेगी इसके टेन्योर के अंदर। तो आइए इन सभी चीज़ों को एक बार देख लीजिए। So he became the governor of Bengal in 1772 और फिर जो रेगुलेटिंग एक्ट आएगा 1773 का, उसके अंदर इसको गवर्नर जनरल की पूरी गद्दी मिल जाएगी। अगर हम इस एक्ट की बात करते हैं 1773 के एक्ट की, तो ये क्यों आया था? क्योंकि उस टाइम के अंदर जो बैटल ऑफ बक्सर हुआ था तो बंगाल में करप्शन बहुत ज़्यादा फैल गई थी और इसी के चलते ब्रिटिश क्राउन ने ये डिसाइड किया था, उस टाइम का प्राइम मिनिस्टर था लॉर्ड नॉर्थ, तो उसने डिसाइड किया इस करप्शन को रोकने के लिए एंड इसी वजह से ये एक्ट आया था। इसके तहत गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बना दिया गया था, जो जिसके अंदर मद्रास और बॉम्बे के गवर्नर्स होंगे। उसके अलावा सुप्रीम कोर्ट एट कलकत्ता बनाया गया था और यहाँ पर उन केसेस का मुकदमा चलता था जो कि कंपनी के एग्जीक्यूटिव्स के अगेंस्ट हुआ करता था and that was to held by the English law. अब इसके अगेंस्ट मान लीजिए किसी ने अपील करनी है तो वो सीधा किंग को होगी इंग्लैंड के अंदर। अगर इसके अलावा बात करें तो इंडिया में तो ये इंपॉर्टेंट चेंजेस आए, पर अगर हम इंग्लैंड में बात करते हैं तो दो तरह के कोर्ट थे, court of proprietorship and the court of directors. अगर हम कोर्ट ऑफ प्रोप्राइटरशिप की बात करते हैं तो इसमें वो लोग बैठते थे जिनके पास 500 पाउंड्स की शेयर होल्डिंग से ज़्यादा के शेयर्स थे, और कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स में वो लोग बैठते थे जिनके पास 100 पाउंड तक के शेयर होल्डिंग थी। अब देखिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोग कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स में जाना चाहते थे क्योंकि इसके थ्रू नेपोटिज्म को वो प्रैक्टिस कर सकते थे, अपने रिश्तेदारों को इंडिया के अंदर किसी ना किसी पोस्ट पे एडजस्ट करवा सकते थे, और क्योंकि इंडिया में करप्शन इतनी ज़्यादा थी तो वो अनगिनत पैसा कमा सकते थे। और इसी को रोकने के लिए रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773 के अंदर इस कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स और कोर्ट ऑफ प्रोप्राइटरशिप की जो क्वालिफिकेशन है कि आप किस तरह से मेंबर कर सक बन सकते हैं, उसको रेज कर दिया गया।
एंड इसके साथ साथ एक सीधा पर, पार्लियामेंटेरियन कंट्रोल इन दोनों के ऊपर लाया गया फॉर द फर्स्ट टाइम। इस वजह से ये जो पूरा एक्ट है रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773 बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैंने आपको रिवाइज करवा दिया, आई होप अब आपको ध्यान में होगा। उसके अलावा अगर हम पिट्स इंडिया एक्ट ऑफ 1784 की बात करें तो वो भी वॉरेन हेस्टिंग्स के दौरान हुआ। अब ये क्यों लाया गया था पिट्स इंडिया एक्ट ऑफ 1784? तो जो मैंने आपको कराया था कि गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बना दिया गया, तो उसके आगे इसका एक काउंसिल भी था जिसमें चार और काउंसलर थे। अब इस पूरे सिस्टम में क्या था कि मान लीजिए वन गवर्नर जनरल और चार उसके काउंसलर्स, इन्होंने जो भी डिसीजन सुना दिया, जो मेजॉरिटी जो डिसाइड कर लेगी वो गवर्नर जनरल फिर अपोजो अपोज उसको नहीं कर पाएगा। मतलब कि ये ऊपर गवर्नर जनरल बैठा है और ये उसके चार काउंसलर्स हैं। मान लीजिए ये तीन काउंसलर्स ने इकट्ठा होकर कोई डिसीजन सुना दिया तो उनके पास थ्री रेशो टू की मेजॉरिटी आ गई, क्योंकि वो तीन है गवर्नर जनरल और ये मिला के दो और बन गए। तो गवर्नर जनरल इनको अपोज नहीं कर सकता, चाहे वो किसी भी पोजीशन में हो, चाहे उसको गलत लग रहा हो सही लग रहा हो। तो इस चीज़ को रोकने के लिए कि गवर्नर जनरल की तो हमने पावर ही ख़त्म कर दी है, तो यहाँ पर जो उसके एग्जीक्यूटिव काउंसिल था वहाँ पर तीन लोगों को कर दिया गया चार से हटा के, ताकि उन गवर्नर जनरल के पास एक फेयर चांस हो उस डिसीज़न को रिजर्व रिजर्व करने का। यहाँ पर ये जो तीन इंसान थे, कोइंसिडेंटली ये तीनों दोस्त थे और हमेशा एक ही साइड पे हुआ करते थे और गवर्नर जनरल हमेशा वहाँ पर जो केस है वो हार जाया करता था, इस वजह से इसको बदला गया था। तो अगर आप ऐसे इन चीज़ों को फ्लुएंट कॉन्टीन्यूटी में समझने की कोशिश करेंगे तो आपको बहुत आसानी से याद रहेंगी और मैं आशा करता हूँ अब से आप ये Pitt Pitt's India Act of eighteen fifty seventeen eighty four याद रखेंगे। And also a board of control was also set up in England. तो अब यहाँ पर तीन बोर्ड्स हो जाएंगे, बोर्ड ऑफ कंट्रोल साथ में ऐड हो जाएगा। तो वॉरेन हेस्टिंग्स जब इंडिया में आया, क्योंकि करप्शन बहुत ज़्यादा थी बैटल ऑफ बक्सर के अंदर, so he started the auctioning system to collect revenue and abolish the dual system of administration. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, प्लीज़ इसको ध्यान में रखिएगा। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट जो 1773 के हिसाब से एस्टेब्लिश किया जाता है according to the English law, and then Asiatic Society of Bengal बनाई जाएगी along with Sir William Jones in 1784। ये जो फैक्ट है काफ़ी बार आपको स्ट्रेट फॉरवर्ड आपके Prelims में पूछा जा सकता है, प्लीज़ इसको ध्यान में रखिएगा। और उसके बाद जो बंगाल में बैटल ऑफ बक्सर के बाद जो पूरी फार्मिंग सिस्टम है वो ख़त्म हो गया था, सो ज़मींदार जो है वो बहुत बड़े बड़े power yielding sources of institution बन चुके थे, तो उनकी पावर को ख़त्म करने के लिए he took away the judicial powers of zamindars and made the maintenance of records compulsorily. ये देखिए, ये जो फैक्ट है ये मैं आपको उस वियर्ड क्वेश्चन के लिए करवा रहा हूँ। कल को आपको पांच स्टेटमेंट में से ये एक स्टेटमेंट दिखे तो आप थोड़ा बहुत रिलेट कर सकें। वैसे आपको ये रटने की ज़रूरत नहीं है, रटना आपने ये है कि एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल खोली थी, रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773 में क्या था और 1784 में क्या चीज़ें की गई थी।
उसके अलावा इसके टेन्योर के अंदर जो जो इंपॉर्टेंट बैटल्स हुई वो एक बार डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले रोहिला वॉर ऑफ 1774, जिसके अंदर रोहिलखंड की एनेक्सेशन कर ली जाती है, जो नवाब नवाब ऑफ अवध है उसके खिलाफ उसने करी थी ये। और क्योंकि नवाब ऑफ अवध ने सब्सिडरी अलायंस साइन किया गया था तो ये एक तरह से अंग्रेज़ों ने ही इसकी एनेक्सेशन की थी। उसके अलावा पहला मराठा वॉर लड़ा जाएगा, जिसमें हम देखेंगे ट्रीटी ऑफ सालबई। इससे 20 साल का इनको पीरियड मिल जाएगा अंग्रेज़ों को अपनी पावर को रिवाइव करने के लिए। एंड अगर हम मैसूर की बात करते हैं तो सेकंड एंग्लो मैसूर वॉर होगा, and with that there will be a treaty of Mangalore with the Tipu Sultan in the year 1785। तो ये तीन इंपॉर्टेंट बैटल थी जो उसके टाइम के अंदर लड़ी गई थी। जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें मैंने आपको बता दी। अगली बार हम शुरू स्टार्ट करेंगे लॉर्ड कॉर्नवालिस के साथ, जो इसके बाद आएंगे, जिनको हम कहते हैं father of civil services in India. तो मिलते हैं अगले लेक्चर में। Thank you so much. तो आपके लिए ये एक कोट है, मेरे को अच्छा लगा, सुबह देख रहा था तो मैं आपके लिए नेल ले आया। तो कोट के हिसाब से ये है कि जो एक नेल है वो तभी किसी चीज़ में गड़ती है जब उस पर बाहर से कोई कोई एक्सटर्नल फोर्स लगाई जाती है। So a nail penetrates the wall only when the force of the hammer hits it. तो इसके कहने का मतलब ये है कि कभी भी एक्सटर्नल फोर्स के ऊपर मत डिपेंडेंट रहिए, कभी भी नेल मत बनिए। Be yourself and develop your own internal force to penetrate through anything that comes your way. जब तक आप बहाने बनाते रहेंगे, आप एक्सक्यूजेस देते रहेंगे कि आप आज सुबह क्यों नहीं उठे, आप उतना जितना आपने टारगेट सेट किया था उसको क्यों नहीं अचीव कर पाए, आपके घर में कोई दिक्कत हो गई, कोई डिस्टर्बेंस चल रही है, आपके लव लाइफ में डिस्टर्बेंस हो सकती है, there can be any multiple number of reasons. पर जब तक आप उन रीजंस को छोड़ना नहीं को नहीं छोड़ेंगे, बंद नहीं करेंगे, तब तक आप सक्सीड नहीं कर पाएंगे। सच मानिए, हर एक बंदे की ज़िंदगी में सेम तरह की मुसीबतें होती हैं, सेम लेवल की मुसीबतें होती हैं। हर एक बंदे को बस अपनी मुसीबत सबसे बड़ी लग रही होती है, उसको नहीं पता कि सामने वाला किस सिचुएशन से निकल रहा है। तो हम सब एक ही बोट के मुसाफिर हैं। कभी ये मत सोचना कि वो इंसान इसलिए बन गया क्योंकि उसके पास एम्पल अपॉर्चुनिटीज़ थी, उसके पास रिसोर्सेज थे। अगर कोई बंदा अमीर है तो उसके पास अपनी तरह के दुख तकलीफ़ें होंगी। तो जिस भी कंडीशन में है, जिस भी सिचुएशन में है, ये जो सिविल सर्विसेज की पोस्ट है जो आपको IAS, आईपीएस, आईआरएस बनाएगी, ये आपको बहुत आगे लेके जा सकती है, आपकी ज़िंदगी को, आपकी फैमिली को, आपके आने वाली जनरेशन्स की की पूरे इकोनॉमिक, फाइनेंशियल, सोशल कंडीशन को बदल सकती है। तो प्लीज़ हिम्मत भी, मेहनत भी उस हिसाब से कीजिए क्योंकि रिवॉर्ड भी उस तरह का ही है। तो मैं आशा करता हूँ आप तक मेरी बात पहुँच गई होगी, आपको समझ में आया होगा जो मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ। और अगली बार मिलते हैं लॉर्ड कॉर्नवालिस के साथ। Thank you so much.